Hi guys, welcome back to Sonia ki choti si duniya। तो गाइस अभी बज रहे हैं शाम के साढ़े पाँच, तो मैं शाम की चाय बना रही हूँ सबके लिए। तो आज आई हुई है मेरी मदर इन लॉ हमारे घर पर हमसे मिलने के लिए। तो वो हमारे पास नहीं रहती हैं, वो छोटे देवर के पास रहती हैं, पर जो उनका दिल है वो हमारे घर पर ज़्यादा लगता है, वहाँ पर नहीं लगता, क्योंकि यहाँ पर उनका पोता है और वहाँ पर अभी उनका कोई पोता पोती नहीं है। तो दादा दादी का मन तो पोता पोती के साथ ही लगता है, जहाँ पर पोता पोती होते हैं तो उनका मन वहीं पर लगता है, पर वो हमारे पास नहीं रहते, वो वहीं रहते हैं। तो चलिए फटाफट से चाय बनाते हैं और अपनी सासू माँ के साथ हम सब मिलकर बैठकर चाय पीते हैं। तो लंच कर लिया था हमने दोपहर में, तो हमने खूब सारी बातें की, फिर हमने रेस्ट किया। रेस्ट करने के बाद जब हम उठे हैं तो होता है कि शाम को चाय का मन होता है सबका, तो यही मैं बस चाय बना रही हूँ। तो अब मैं नमन को आवाज़ लगा रही हूँ कि नमन आ जा और मेरे साथ जो ट्रे है लेके चले जा, जो मैंने नमकीन बिस्किट वगैरह जो भी रखा है, तो वो मैं उसको बोल रही हूँ कि मेरे साथ आ जा और ले जा। तो चलिए मैं चाय डाल रही हूँ कप में और चलते हैं अंदर, सबके साथ बैठकर चाय पीते हैं। तो ये बन गई चाय, अब चलते हैं हम अंदर। तो ये देखें, ये है मेरी सासू माँ और ये देखो ये दादी पोते का आँखों ही आँखों में इशारे चल रहे हैं। ये दोनों ही बहुत ही मस्ती करते हैं, दादी पोता दोनों मिलकर, और दादी का भी मन लग जाता है जब हमारे घर में आते हैं। और दोनों ही देखो आँखों ही आँखों में इशारे कर रहे हैं एक दूसरे को। तो अब हो गया है शाम का टाइम, रात का टाइम सॉरी, क्योंकि डिनर का टाइम है ये। तो आज मैं चाय बनाने के बाद, किचन क्लीन करने के बाद मैं चले गई थी बुटीक पर। मैंने कुछ सूट स्टिच करने के लिए दिए थे, तो मैं उनको डिज़ाइन बताने चले गई थी। तो वहाँ पर मैं हो गई लेट थोड़ा सा, तो मुझे डिनर भी बनाना था फटाफट से। तो मैंने सोचा कि आज मैं आलू मटर की सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो ये मैं फटाफट से बनने वाली आलू मटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो मैंने सिर्फ इसमें टमाटर और अदरक का ही तड़का लगाया है और मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, और ये फटाफट से बन जाती है। अगर मेरे पास कुछ नहीं ऑप्शन होती है बनाने की, कई बार ये होता है कि मैं हम सोचते हैं हम क्या बनाएं क्या बनाएं, तो कई बार ऑप्शन नहीं होती और कई बार जल्दी भी होती है हमें, तो मैं ऐसे ही करती हूँ, आलू मटर की फटाफट से ये वाली सब्ज़ी बना देती हूँ। और इसमें मैं और कुछ भी नहीं डालती, सिर्फ बेसिक मसाले डालती हूँ, उसी उसी से ही ये इतनी सब्ज़ी टेस्टी बन जाती है। जब भी मन करे आपका भी, आपके आपके पास टाइम नहीं है कुछ बनाने का, तो आप भी ऐसा करें, आलू मटर की सब्ज़ी आप ऐसे बना लें। मटर आपने अगर नहीं डालने, अगर आपके घर पे नहीं है तो मत डालें, सिर्फ आलू भी आप डाल लेंगे तब भी ये सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनती है। तो ये इसमें मैंने सिर्फ बेसिक मसाले डाले हैं जो कि हम रेगुलर डालते हैं, और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी, जिससे कि टेस्ट और भी बढ़िया आ जाता है। तो ये देखिए फटाफट से ये तड़का के ये तड़का सॉरी लग गया है, आप देख सकते हैं।
तो इसको तड़के लगाने के बाद मैं थोड़ा सा भून रही हूँ इसको। तो इसका कलर देखो कितना बढ़िया आया है। तो इसमें जो मैं पानी है, नॉर्मल मैं पानी डालूँगी, कोई मैं पानी ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि मैंने इसमें इसको तरी वाली सब्ज़ी नहीं बनानी, बस इसमें इतना पानी डालूँगी जो हमारे मसाले हैं वो सब्ज़ी के आलू मटर के बीच में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए मैंने सिर्फ एक कड़छी के बराबर मैंने पानी डाला है, ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला है। अब इसमें मैं डाल दूँगी ये सारे आलू मटर। तो मैं उतनी ही सब्ज़ी बनाती हूँ जितनी कि हमें खानी होती है, मैं ज़्यादा सब्ज़ी नहीं बनाती हूँ। फिर ऐसे फ्रिज में रखना, बासी सब्ज़ी खाना वो मुझे पसंद नहीं है, तो मैं उतनी सब्ज़ी बनाती हूँ जो कि हम तीनों अच्छे से खा लें। तो ये देखें मैं अब मिक्स कर रही हूँ इसको। ये देख सकते हैं आप, मैंने इसमें ज़्यादा पानी नहीं डाला, सिर्फ एक कड़छी के करीब मैंने पानी डाला है। तो इसको मैं अब कवर करके रख दूंगी और इसमें सिर्फ दो विसल लगाएंगे और दो विसल से ये अच्छे तरह से गल जाएगी हमारी सब्ज़ी और जो मसाले हैं आपस में लिपट जाएंगे। तो अब मैं लगा रही हूँ, कर रही हूँ कुकर को बंद। तो दो विसल आने तक मैं इसकी वेट करूँगी। फिर जब तक, जब इसकी विसल अपने आप निकल जाएगी, अब ये देखें विसल निकल गई है इसकी सारी और मैंने खोला है, आप देख सकते हैं इसमें कोई भी तरी नहीं है, रसा नहीं है, बस मसाले आपस में मिक्स हो गए हैं। अब इसमें मैं डाल लूँगी थोड़ा सा गरम मसाला, जिससे कि ये सब्ज़ी का टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। आपका मन करे तो आप इसमें हरी मिर्च काट के भी डाल सकते हैं अगर आपने तीखा खाना है तो। ये देखें मैं डाल रही हूँ गरम मसाला। बस इसको मिक्स कर देंगे तो ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। और जब इसको चाहे आप दाल और सॉरी रोटी के साथ खाएं, पूड़ी के साथ खाएं, किसी के साथ भी खाएं, ये अच्छी लगती है। तो गाइस जब हमने खाना खा लिया, हम गेट बंद करने लगे तो हमने देखा कि बाहर से बहुत आवाज़ें आ रही थी। तो जब हमने बाहर जाकर देखा तो यहाँ पर एक सांप था। तो ये जो है आप ट्राली देख रहे हैं, ट्रैक्टर, ट्रैक्टर के पीछे एक, एक क्यारी है, तो वहाँ पर एक सांप छिपा पड़ा है। तो सब लोगों को डर था कि ये सांप हमारे घर के अंदर ना आ जाए, तो सब लोग उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। पहले तो सबने ये डिसाइड किया था कि इसको पकड़ लेंगे सांप को और कहीं दूर फेंक देंगे, छोड़ देंगे मतलब कि। पर सबको पता चला कि ये सांप बहुत ही जहरीला है, जब इसको पकड़ रहे हैं तो वो अपने फन फैला रहा है। तो ये था कि ये डस ना ले किसी को, तो इसलिए फिर सबने डिसाइड किया कि इसको मार देते हैं, नहीं तो रात को किसी को भी नींद नहीं आएगी, ये किसी के भी अंदर घर के जा सकता है। तो ये देख सकते हैं कि सब लोग कैसे सांप को पकड़ने में लगे हुए हैं।
तो गाइज़ ये देखिए, इन्होंने सांप को पकड़ लिया है, मार भी दिया है और देखिए कितना बड़ा सांप है। अगर यही किसी के घर के अंदर चले जाता रात में तो ख़तरनाक ही था, किसी को डस लेता या कुछ भी हो सकता था। तो अब सब लोग जा रहे हैं इस सांप को कच्ची मिट्टी में दफनाने। रात का टाइम में अंधेरा भी है, कुछ दिख भी नहीं रहा, तो डर वाली बात ही होती।